जय महाकाली मेरे दोस्तों, नमस्कार। आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे और जीवन में सभी चीज़ों का लाभ ले रहे होंगे। दोस्तों, सनातन धर्म में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो खुद प्रकृति का चमत्कार है और खुद प्रकृति से ली गई बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चाहे जड़ी बूटियाँ हों या किसी भी प्रकार की विशेष सामग्री हो। तंत्र में इस्तेमाल होने वाली ऐसी ही विशिष्ट और सबसे उच्च कोटि की मैं आपको चीज़ बताने वाला हूँ, जिसको बिच्छू बूटी कहा जाता है। कई जगह पे इसको बाघ नखी कहा जाता है, बाघ नखा कहा जाता है, इसको कोआ कोड़ी बोलते हैं, काक टुंडी बोलते हैं और नासूड़ी बोलते हैं। दोस्तों, ये बहुत ही चमत्कारी एक प्रकार की जंगली जड़ी होती है जो कि मूलतः बहुत ठंडे इलाके जो होते हैं, जैसे हिमालय होता है, हिमालय के कुछ वन्य ग्रामीण क्षेत्रों में इसको पाया जाता है। दोस्तों, तंत्र में इस्तेमाल होने वाली सबसे नायाब चीज़ है ये। इसका प्रयोग काले जादू में और किसी भी तरह की वाममार्गी साधनाओं में बहुत किया जाता है। यदि दुश्मन परेशान कर रहा है आपको तो उस परिस्थिति में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये काक टुंडी बोलते हैं इसको, बगनखी बोलते हैं, बगनखी। ये देखिए, इसको बाघ के आकार के इसमें ऐसे पंजा होता है। ये पूरी तरह से नेचुरल होता है, जो कि बहुत ही दुर्लभ चीज़ हो चुकी है आज के समय में। ये बहुत ही कम मिल पाती है, मुश्किल है कि ये आज के समय में आपको कहीं देखने मिलें। इसका तंत्र में, काली का तंत्र में और भी प्रकार की जैसे गाढ़वी विद्याएं आती हैं जो कि आदिवासी तंत्र कहलाता है, मुंझा तंत्र होता है जो कि आदिवासी तंत्र होता है, इसमें इस्तेमाल करने वाली सबसे प्राचीन चीज़ होती है। इसके प्रयोग से किसी को भी वशीभूत किया जाता है या शत्रु का शमन किया जाता है। यदि किसी भी प्रकार से कोई भी व्यक्ति अगर आपको परेशान कर रहा है तो उस व्यक्ति के नाम से इसको सिद्धि करके उसके घर की तरफ आप फेंकेंगे तो उस व्यक्ति का, उस शत्रु का हमेशा के लिए शमन होगा और हर तरह के कष्टों से, शत्रु कष्टों से आपका निवारण होगा। आप देख सकते हैं कि ये कैसी दिखती है। ये पूर्णतः सात्विक मानी जाती है और बहुत पवित्र मानी जाती है। इसका प्रयोग काले जादू में सबसे ज़्यादा लिया गया है। बंगाल में, बंगाल के बाद आसाम mayong में आ, इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है तंत्र के लिए। यदि आप बंगाली तंत्र जानते हैं, आसाम का मोगड़ा तंत्र यदि आप जानते हैं तो उसमें देखेंगे कि बहुत सारी जगहों पे इनका प्रयोग किया जाता है। इनके छोटे-छोटे प्रयोग या तो लोगों को करोड़पति बना सकती है या प्रबल vashikaran कर सकती है या शत्रु का पूर्णतः शमन कर सकती है।
इसके बाघ के आकार के पंजे होते हैं जो कि बहुत दुर्लभ होते हैं और बहुत मजबूत होते हैं। यदि आप इसको आ, प्रेशर भी करेंगे तो देखेंगे कि बहुत ज़्यादा कठोर होती है। इसका एक चमत्कार भी देखा गया है कि यदि इसको जड़ी को आप पानी में डालते हैं, पानी में डाल के निकालते हैं तो इसमें से कट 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 ऐसी आवाज़ आती है, जो कि ये एक्टिवेट हो, होती है, ये इसमें जान होती है। आप देख सकते हैं कि बहुत ही दुर्लभ विचित्र तरह का यह फल है। ये रूट नहीं होता है, ये एक तरह का फल होता है। ये देख सकते हैं आप दोस्तों, ये बहुत ही काला होता है, लेकिन यदि आप इसको घिसेंगे तो आपके हाथ पे बिल्कुल भी कलर नहीं निकलेगा। ये बहुत ही डार्क कलर के, काले कलर के होते हैं। इसको काली माँ के मूल मंत्रों, चंडिका मंत्र और vashikaran विद्या से अभिमंत्रित किया जाता है, फिर इसका प्रयोग किया जाता है। इसके प्रयोग कभी भी विफल नहीं जानते हैं। इसको प्राचीन समय की किताबों में, तंत्र विधियाओं में भी लिखा गया है कि इसका काककुंडी का क्या काम है। इसको बिच्छू नगी भी कहा जाता है और ज़्यादातर लोग इसे बगनखी के नाम से ही जानते हैं। ये आज के समय में चीज़ दुर्लभ हो चुकी है, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत ही जगह पे किया जाता है, जो कि बहुत घने जंगलों में बड़ी मुश्किल से आज के समय में मिलती है। दोस्तों, जब kali vidhya की जब संरचना हुई थी तो बहुत सारे ऐसे भेद बताए गए थे कि तंत्र और काले जादू में क्या आ, आ, मतलब आ, प्रयोग हैं और किस किस तरह से प्रयोग लिए जाते हैं। वैसे ही काली जादू की जो इस्तेमाल करने वाली वस्तुएं होती हैं ये भी बहुत दुर्लभ होती हैं। जिन लोगों का दुकान, धंधा या business बांध दिया जाता है, उनका धंधा व्यापार नहीं चलता है, ऐसी स्थिति में इसका केवल एक काले कपड़े में बांधकर कुछ सिक्कों के साथ यदि आप दुकान में रखेंगे, इसको अभिमंत्रित करा के, तो आपकी दुकान बहुत तेज़ी से चल पड़ेगी। चाहे किसी भी प्रकार से आपकी दुकान बंदी हो या किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ति ने बंधन क्रिया किया गया हो, तो उस तरह से आपकी दुकान मुक्त होगी और आपके घर में और दुकान में बहुत सारा पैसा आएगा। इसको कोआ कोड़ी भी बोला जाता है। लक्ष्मी जी की जो शावर मंत्र पूजा होती है या सिद्धि होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। लक्ष्मी देवी लक्ष्मी का जब दिवाली पे पूजन विधि होती है तब भी इसकी तीन कोड़ियों को लेकर, मतलब इसको कौआ कोड़ी बोला जाता है। इस कौआ कोड़ी को तीन की मात्रा में लेकर यदि लक्ष्मी जी के समीप रख के इसकी सिद्धि पूजन करेंगे और इसके बाद आप अपने घर की तिजोरी में स्थापित करेंगे तो आपके घर में निरंतर ही धन की वृद्धि होती है। इसको हत्ता जोड़ी से भी ज़्यादा प्रमुख माना जाता है और हत्ता जोड़ी से भी ज़्यादा ये चीज़ दुर्लभ है। इसको कई जगहों पे हत्ता जोड़ी भी बोला जाता है और हतनगी भी बोला जाता है।
संस्कृत में नाखूड़ी बोला जाता है इसको, आसाम में नाखूसी बोला जाता है और जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं, जो आदिवासी इलाके हैं, उसमें इसको बगनखी ही बोलते हैं। दोस्तों, बगनखी बहुत विचित्र चीज़ होती है। यदि आप इसको किसी भी पानी में डालेंगे या पानी में डाल के निकालेंगे तो इसमें से बहुत देर तक चट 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 आती है, आवाज़ आती है। इसको बिच्छू बूटी भी बोला जाता है। अगर बिच्छू ने किसी को काट लिया हो तो उस इस अवस्था में इसको पानी में डाल के इसके पानी को इसका दबा के इसका पानी का रस निकाल के उस घाव पे आप लगाएंगे तो वहाँ से जहर पूरी तरह ख़त्म हो जाएगा। <clears throat> यदि किसी व्यक्ति पे, व्यक्ति विशेष पे आप vashikaran करना चाहते हैं, ऐसा vashikaran आप चाहते हैं कि जिसका कोई भी काट ना हो, तब इसकी दो की संख्या की मात्रा लेके उसको vashikaran मंत्रों से अभिमंत्रित करके उस व्यक्ति के घर पर आप फेंकेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत ही प्रबल तरीके से उस व्यक्ति का vashikaran हो चुका है। यदि व्यक्ति के नाम से सिद्धि करा के आप अपने पास रखते हैं तो जितने दिन तक ये चीज़ आपके हाथ में रहेगी, आपके पास रहेगी, व्यक्ति आपसे वो आपके वश में रहेगा और आपसे वशीभूत रहेगा। दोस्तों, धन के लिए भी इसको माना जाता है। इसको रखने से गड़ा हुआ धन, जुए में लाभ या किसी भी प्रकार के असमिक, जो आकस्मिक धन लाभ के योग होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रबल होते हैं और ये धन को आकर्षण करने का काम करती है। जिन लोगों के परिवार में या परिवारजन के ऊपर काले जादू, जादू टोना, टोटका या tantriki विद्याएं लोग करते हैं, जिसकी वजह से घर में दरिद्रता, बीमारियां बनी रहती हैं, उस अवस्था में भी इसको आप रखकर लाभ ले सकते हैं। इसको आप यदि रखेंगे तो आपके घर से पूर्णतः काले जादू या तांत्रिकी शक्तियों का खात्मा होगा और घर के लोग निरंतर ही उन्नति की ओर बढ़ेंगे। ये बहुत दुर्लभ फल होता है। आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही नायाब और सुंदर दिखता है। <clears throat> ये इसमें बहुत सारी नेचुरल कलाकृतियाँ बनी होती हैं, इसलिए इसको आसामी तंत्र या काले जादू में इसका प्रयोग किया जाता है। ये vashikaran के लिए सबसे दुर्लभ माना जाता है। जो उच्च कोटि की vashikaran क्रियाएं होती हैं, उच्च कोटि की जो vashikaran साधनाएं होती हैं या उच्च कोटि के जो vashikaran कर्म किए जाते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। और जिस व्यक्ति के ऊपर इसकी फूंक दी जाती है, मतलब व्यक्ति का नाम पढ़कर व्यक्ति का मंत्र से सिद्धि करके इसके ऊपर फूंक मारी जाती है, इसके बाद इसको रखा जाता है, तो वो उस व्यक्ति पे इतना घातक vashikaran होता है कि उस vashikaran का काट कहीं पर भी नहीं होता। आप लोग ध्यान से देख लीजिए कैसी दिखती है। यदि कहीं आपको मिले तो इसका आप मंत्र मुझसे ले सकते हैं, सभी प्रकार के इसको सिद्धि करने के, इस्तेमाल करने के। इस पे एक आसामी तंत्र विधि के नाम से भी एक किताब भी छपी है, जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दूंगा और जिसके इस्तेमाल से आप अभिमंत्रित करके इसका लाभ ले सकते हैं। जो व्यक्ति चाहते हैं कि ये आपको हमसे प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और वीडियो में भी चल रहा है।
जिन लोगों के पास धन की बहुत कमी रहती है, जो लोग बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं, दरिद्रता होते हैं, बहुत मेहनत करने के बाद भी उनके घर पे लक्ष्मी जी नहीं आ पाती हैं, तो ऐसी परिस्थिति में इसको अभिमंत्रित किया जाता है। अभिमंत्रित करके इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके इस्तेमाल करने के तरीके गोपनीय होते हैं, तो मैं उन्हीं को बताऊंगा जो लोग ये परचेस करेंगे कि धन का कैसे इसमें मार्ग खोला जाता है। मतलब जो धन बंधा रहता है, अगर आपकी कुंडली में भी धन की कमी है तो भी इस ये इतनी शक्तिशाली चीज़ होती है कि इसके इस्तेमाल से आपकी कुंडली के दोष तक पलट सकते हैं और आकस्मिक धन के बहुत तेज़ी से आपको योग बनते हैं। जो लोग जुआ, सट्टा, मेच, रेस कोर्स, कमोडिटी इन सब से पैसा कमाते हैं, उनको भी इस चीज़ का इस्तेमाल करना चाहिए। उनको लाल कलर की थैली बना के कुछ चावल के साथ, आप यदि कुछ चावल के दानों के साथ यदि आप इसको रखेंगे तो आपको प्रबल ही हर चीज़ में जीत हासिल होगी। आप देख सकते हैं सभी तरफ से कि कैसी दिखती है ये। ये बहुत सख्त होती है। यदि एक बार आपको ये मिल जाए तो जीवन भर आपके काम आती है, चाहे धन का काम हो या किसी को वश में करना है या किसी को भूमि संपत्ति से रिलेटेड कोई काम है जो अपना खुद का घर नहीं बना पाते हैं, ऐसी परिस्थिति में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और बहुत सारे ऐसे गोपनीय इसके यंत्र बनाए जाते हैं। और आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, काले जादू की सबसे बड़ी जो शक्ति, जो वूडो मारण तंत्र होता है, जो मारण विद्याएं होती हैं, चौकी विद्याएं होती हैं, उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। <clears throat> चाहे बंगाल की मुंजा विद्या हो, मुंजा विद्याओं के नाम से भी आपने सुना होगा कि कितनी प्रभावशाली और शक्तिशाली मुंजा जो vashikaran जो टोटके होते हैं, मुंजा विधि जो होती है, मुंजा शक्तियाँ जो होती हैं, उसमें इसका इस्तेमाल करके लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, इसका लाभ असर कभी भी विफल नहीं जाता है, इसका प्रयोग कभी भी विफल नहीं जाता है, तो आप निश्चिंत होकर इसका प्रयोग कर सकते हैं किसी भी चीज़ में, चाहे vashikaran हो, धन की कमी हो, या किसी शत्रु को शमन करना है, या किसी भी व्यक्ति का उच्चाटन करना है। ये दो व्यक्तियों को लड़ाने का भी काम करती है। यदि दो व्यक्तियों के बीच में आपको झगड़ा करवाना है, तब एक मुंजा को अभिमंत्रित करके यदि आप उन दोनों के नाम से इसको किसी तालाब के किनारे पर गाड़ देंगे तो उन दोनों के बीच में हमेशा के लिए झगड़ा हो जाएगा और वो फिर कभी भी एक नहीं हो पाएंगे। ये बहुत असरदायक चीज़ होती है, बहुत दुर्लभ चीज़ होती है। आज के ज़माने में इसका मिलना, दिखना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया है। तो दोस्तों, आप ये हमसे प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए आप हमें कांटेक्ट कीजिए और हमें समस्या बताइए आपकी, तो उस समस्या के निवारण के लिए हम आपको उस विधि से सिद्धिकरण करके देंगे, जिससे कि आपको मूलतः बहुत अच्छे लाभ होंगे। और जो लोग नहीं जानते हैं कि इस चीज़ से tantr की विधि होती है, तो जान लीजिए कि ये तंत्र की सबसे बड़ी चीज़ होती है और सबसे घातक चीज़ होती है।
इसके असर, इसके जो उपाय होते हैं, इसकी जो तंत्र अभिक्रम होती हैं, वो कभी भी खाली नहीं जाती हैं। बहुत असरदार होती है और बहुत तेज़ी से वो काम करती है। चाहे धन से रिलेटेड काम हो, सुख समृद्धि को प्राप्त करना है, किसी के बीच में झगड़ा करवाना है, या आकस्मिक धन के योग बनाना है, या किसी भी प्रकार से आपको कहीं से फंसा हुआ पैसा निकालना है, तो उस परिस्थिति में ये बहुत ही कारगर होती है और बहुत अच्छे आपको इसके रिजल्ट देखने मिलते हैं। दोस्तों, इसकी सिद्धि केवल अमावस्या पे होती है, क्योंकि ये पूर्णतः काले जादू की चीज़ मानी जाती है, जो सात्विक तंत्र में इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लेकिन इसके तंत्र इतने असरदार होते हैं कि हर परिस्थिति में आपको लाभ देते हैं।